बुधवार के दिन जरूर करें छह में से कोई भी एक उपाय, हर इच्छा तुरंत होगी पूरी। दोस्तों, बुधवार के दिन जरूर करें इन छह में से कोई भी एक उपाय, आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी खत्म हो जाएगी। साथ ही साथ सभी इच्छाएं हाथों हाथ पूर्ण होगी और भगवान श्री गणेश जी के आशीर्वाद से आपके समस्त परेशानियों का होगा अंत और भगवान श्री गणेश जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होंगे सदैव खुशियाँ ही खुशियाँ और भगवान श्री गणेश जी के सदैव आशीर्वाद से रहेगा आपका घर परिवार खुश। चलिए दोस्तों, बात करते हैं बुधवार के दिन किए जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण उपायों के बारे में। दोस्तों, बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश जी का दिन होता है। वो सभी देवताओं में सबसे प्रिय हैं, इसलिए उनकी पूजा सभी देवताओं से पहले की जाती है। भगवान श्री गणेश जी की पूजा अर्चना करने से घर में सुख समृद्धि और सुख की प्राप्ति होती है। बुधवार के दिन खास तौर पर भगवान श्री गणेश जी का पूजा अर्चन करने से विशेष लाभ होता है, धन संपत्ति ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। बुधवार के दिन सर्वप्रथम सबसे पहले गणेश भगवान को दूर्वा चढ़ाएं और उनको प्रणाम करें, उनके बारह नामों का जाप करें, जैसे कि कपिल, लंबोदर, विनायक, धूम केत्र, बहाल गंज, भालचंद्र, गजानन, एक दंज, गजकर्ण, विकट विघ्न विनाशक, गणाध्यक्ष। इस बारह मंत्रों का जाप जरूर करें, इससे शुभ लाभ होता है। भगवान श्री गणेश जी सभी विघ्नों को और तथा दोषों को दूर करते हैं, परेशानियों को दूर करते हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी सभी देवताओं में पहले पूजे जाने वाले सर्व विघ्नहर्ता मंगल करता हैं। जिनके ऊपर हो जाए तो फिर क्या कहना, इनके ध्यान मात्र से ही व्यक्ति के जीवन की सारी परेशानियां दूर होने लगती है। इनके पूजन से बिना कोई भी शुभ कार्य, मांगलिक कार्य पूर्ण नहीं एवं सफल नहीं माने जाते। कार्यों को आरंभ करने से पहले भगवान श्री गणेश जी की पूजा करनी चाहिए, बल्कि इनका आह्वान भी किया जाता है। इनके विशेष पूजा अर्चना करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। बुधवार के दिन भगवान गणेश जी को अति प्रिय है, इसलिए अगर इस दिन विशेष रूप से भगवान श्री गणेश जी की पूजा की जाए तो भगवान श्री गणेश जी आपके सारे विघ्नों को नाश कर देते हैं। साथ ही साथ अगर आप बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश जी से जुड़े इन उपायों को कर लेते हैं तो आपको लखपति करोड़पति बनने से देरी नहीं लगेगी। दोस्तों, जानते हैं भगवान श्री गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण उपाय और टोटके के बारे में। दोस्तों, अगर आप अपनी इच्छा अनुरूप धन पाने की इच्छा रखते हैं तो आप बुधवार के दिन सुबह भगवान श्री गणेश जी के माथे पे जो सिंदूर लगा रहता है उसे निकालकर अपने माथे पर लगाएं तो मान सम्मान की प्राप्ति होती है। यश यानी चारों दिशाओं में समाज में आपका यश बढ़ता है और आपको धन की प्राप्ति भी होती है। गड़ा धन यानी गुप्त गड़ा धन की प्राप्ति भी होती है। लेकिन लगातार अगर आप ये करते रहें 108 दिन तो यानी बुधवार के दिन से शुरू करें और लगातार 108 दिन करें साथ ही साथ अगर आप आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं, धन प्राप्ति नहीं हो रही, नौकरी छूट रही है, व्यापार नहीं चल रहा, तो बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश जी का स्मरण करते हुए गाय को रोटी पर थोड़ी सी हल्दी, गुड़ और धनिया को रखकर आप गाय को खिलाएं और अपनी विशेष मनोकामना बोलें। ऐसा करने से आपकी आर्थिक परेशानियां दूर हो जाएंगी, नौकरी जल्द लगेगी, व्यापार तेजी से चलने लगेगा। आप हरे रंग का एक सफ़ेद कपड़ा या हरे रंग का एक कपड़ा लें, पांच मुट्ठी उसमें साबुत हरी मूंग बांधकर इसकी पोटली बना लें और फिर आप सूर्य अस्त होने के बाद किसी बहते हुए जल में प्रवाह कर दें या फिर आप गणेश मंदिर के पास सीढ़ियों के पास रखकर चले आएँ। ऐसे करने से आपकी समस्याओं का निवारण स्वयं भगवान गणेश जी करेंगे। भगवान श्री गणेश जी सदैव आपके ऊपर आशीर्वाद बना रहेगा। साथ ही साथ आप बुधवार के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद गणेश जी को आप दुर्वा की माला पहनाएं तो आपको संतान की प्राप्ति होती है, वैवाहिक जीवन सुखमय रहता है। तो गणेश भगवान को दुर्वा बहुत प्रिय है, इसलिए दुर्वा जरूर उन्हें चढ़ाएं। दुर्वा की माला बना लें या फिर आप चाहें तो 21 या ग्यारह या फिर इक्यावन की मात्रा में दुर्वा जरूर आप उन्हें दुर्वा दल चढ़ाइए। गणेश जी को आप थोड़ी सी धनिया, साबुत धनिया और गुड़ का भोग लगाएं। प्रसाद के रूप में इसे पूरे परिवार के साथ ग्रहण करें तो परिवार में कलह क्लेश नहीं होते, आपसी प्रेम बना रहता है। अगर आप चाहते कि आपके घर से निगेटिविटी दूर हो जाए तो आपको बुधवार के दिन गणेश जी के पास जो सिंदूर पड़ा है उसी सिंदूर से स्वास्तिक बना दें तो आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी और भगवान श्री गणेश जी की कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों, एक उपाय और करें, आपको बुधवार के दिन गणेश स्तोत्र का पाठ जरूर करना चाहिए या फिर विष्णु सहस्र स्तोत्र का पाठ करें। आप चाहें तो ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ बार करें। एक और उपाय करें, बुधवार के दिन एक पोटली तैयार करें, साबुत मूंग 10 ग्राम, साबुत धनिया, एक पंचमुखी रुद्राक्ष, एक रुपए का सिक्का, दो सुपारी, हल्दी की दो गांठ रखें। इसके बाद पोटली को आप भगवान श्री गणेश जी का स्मरण करते हुए आप यानी पास के मंदिर में रख दें, श्री गणेश जी के चरणों के पास रख दें, आपके जीवन की जो परेशानियां हैं दूर हो जाएंगी। भगवान श्री गणेश जी को लड्डू बहुत प्रिय, इसलिए लड्डू जरूर आप उन्हें चढ़ाएं और लड्डू बुधवार के दिन चढ़ाने से आपके सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। भगवान श्री गणेश जी को थोड़ा सा चावल ले लें और चावल एक कटोरी में उनके पास यानी कि रख दें, थोड़ी सी हल्दी ले लें और फिर आप थोड़ा सा चावल यानी कि उससे 21 दाना निकाल कर और आप उसको हल्दी के सहारे थोड़ा सा पानी से गीला कर लें और फिर आप अपने दाहिने हाथ में इस चावल को लेके और गणेश जी का स्मरण करते हुए अपनी अलमारी के यानी कि जहाँ तिजोरी है वहाँ पर जाकर छिड़क दें इस चावल को, हल्दी से मिले हुए चावल को। यकीन मानिए आपके घर में भगवान श्री गणेश जी की कृपा से धन की कमी कभी नहीं होगी और हर इच्छा तुरंत होगी पूरी और आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, बुधवार के दिन ये छोटे छोटे उपाय जरूर करें और साथ ही साथ दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा जय गणेश जी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय गणेश।